Yes, good afternoon everyone, welcome you to all. आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर गणित शिक्षण शास्त्र से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन कंप्लीट करने वाले, जो कि आपकी प्रीवियस ईयर एग्जाम्स होती है उसमें पूछे गए हैं। और जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, यदि आप बाल विकास व शिक्षा शास्त्र के 2000 क्वेश्चन की सीरीज़ को खरीदना चाहते हैं, क्योंकि अभी एग्जाम टाइम आ चुका है, तो जितना ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस आप लोग करेंगे उतना ही ज़्यादा बेनिफिशियल हमारे लिए रहेगा और उतना ही ज़्यादा परफेक्शन के साथ हम लोग वहाँ पर आंसर कर पाएंगे। तो यदि आप इसे खरीदना चाहते हैं तो आप हमें इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। The number is 8770803840 पर जाकर जस्ट आपको व्हाट्सएप पे हाई लिखना है और नोट्स डिटेल करके आप मैसेज करेंगे, सारी डिटेल आपको वहाँ पर मिल जाएगी, क्या क्या कंटेंट आप इसका इस सीरीज़ के अंदर आपको मिलने वाला है। और सेम इसी तरीके से यदि आप ईवीएस के नोट्स भी बाय करना चाहते हैं तो हमारे पर्यावरण अध्ययन के नोट्स भी अवेलेबल है विद ट्वेंटी मॉक टेस्ट, तो आप इसे भी खरीद सकते हैं। ठीक है, चलिए सेशन को हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम लोग यहाँ पर पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट करेंगे जो अलग अलग एग्जाम में पूछे हैं, चाहे वो हमारी सीटेट का एग्जाम हो गया, यूपी टेट का हो गया, हमारा एमपी टेट का हो गया, केवीएस वगैरह के एग्जाम हो गए। तो वहीं से सारे हर एक पेपर से एक से दो क्वेश्चन निकाले गए ताकि हर तरीके की प्रैक्टिस आपकी हो पाए। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, गणित शिक्षण के दौरान बालकों को कोई पाठ पढ़ाने से पूर्व एक शिक्षक को किसका ज्ञान प्राप्त कर लेना आवश्यक है। मतलब गणित पढ़ाने से पहले टीचर किस चीज़ के लिए रेडी रहे मेंटली, तो वो आपसे यहाँ पर पूछा गया है। संबंधित पाठ का उद्देश्य टीचर को पहले से पता हो। दूसरा, संबंधित पाठ की जो शिक्षण विधियाँ हैं उसके बारे में टीचर जानकारी रखे। संबंधित पाठ के जो प्रश्न बैंक है, लाइक क्या क्या क्वेश्चन बच्चों से पूछे जा सकते हैं, या फिर प्रश्न बैंक वो पहले से रेडी कर ले कि बच्चों को ये ये क्वेश्चन मुझे करवाने हैं, या फिर नन ऑफ दिस यहाँ पर दिया हुआ है। तो वो ये कि एक जो सूटेबल आंसर है वो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है। आंसर यहाँ पर क्या होना चाहिए, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन, यानी कि संबंधित पाठ का उद्देश्य। टीचर जो भी लेसन यहाँ पर बच्चों को टीच कर रहा है, चाहे वो ज्यामिति हो गया, ट्रिग्नोमेट्री त्रिकोणमिति हो गया, कोई भी बीज गणित हो गया, उसके बारे में टीचर को पहले उद्देश्य पता होना चाहिए कि अगर मैं ये पढ़ा रहा हूँ तो बच्चों को किस तरीके से वो जानकारी देगा, उसके पीछे का उद्देश्य क्या है, बच्चों को क्या क्या इन्फॉर्मेशन उससे रिलेटेड देनी चाहिए, ये सारी चीज़ें टीचर के माइंड में ऑलरेडी होना चाहिए। तो आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा option number one. Question number two की बात करते हैं। देखो क्वेश्चन टू में एक डायग्राम पहले आपको देखना है और आपको ये बताना है कि इसका पर्पस क्या है। देखो कक्षा छः के विद्यार्थियों के लिए है ये। कक्षा छः के विद्यार्थियों को किसी मकान का नक्शा दिया गया है, इस तरीके से पूरा मकान में बताया गया है कि यहाँ पर जो बच्चों का अध्ययन कक्ष होगा, ये जो है बारह फीट में इसका भोजन कक्ष बनेगा, यहाँ से गली निकलेगी, रसोई घर होगा, मतलब पूरा बच्चों के सामने ये पेश किया गया है। अब क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। विद्यार्थियों से कहा गया है कि वे ज्ञात करें कि प्रत्येक कमरे का परिमाप और उसका क्षेत्रफल क्या है। दूसरा दिया गया मकान का कुल परिमाप निकालिए और उसका कुल क्षेत्रफल निकालिए।
तो यहाँ पर बच्चों से दो क्वेश्चन पूछे गए। प्रत्येक कमरा यहाँ पर अध्ययन कक्ष हो गया, अतिथि कक्ष हो गया, शयन कक्ष हो गया, बैठक हो गया, तो इसका परिमाप बच्चा यहाँ पर निकालेगा। और दूसरा है मकान का कुल परिमाप निकालना है, ठीक है, और उसका क्षेत्रफल निकालना, मतलब पूरा टोटल निकालना है, पहले इंडिविजुअली निकाले फिर टोटल निकाले, जैसा बच्चा यहाँ पर कर सकता हो। अब आपसे पहला ऑप्शन यहाँ पर पूछा गया है कि इस कार्य में इस कार्य के द्वारा शिक्षक आसानी से सभी विद्यार्थियों को 40 मिनट तक व्यस्त रख सकता है, इसलिए टीचर ने ऐसा किया है कि पूरा जो आज का जो क्लास का टाइम है वो इसी क्वेश्चन को करने में निकल जाएगा। दूसरा, विद्यार्थियों के उत्तर परिमाप, क्षेत्रफल आदि की विमाओं, परिकलनों, सूत्रों के ज्ञान से संबंधित समझ का निदान करने में शिक्षक की मदद करेगा। लाइक टीचर को समझ आएगा कि बच्चों का जो अंडरस्टैंडिंग लेवल है इस ट्रिग्नो जो हम क्षेत्रमिति वगैरह कर रहे हैं, ठीक है, इसको लेकर बच्चे क्या उन चीज़ों को समझ आए, कोई दिक्कत परेशानी बच्चों को तो नहीं हो रही है। तीसरा है, विद्यार्थियों को यह कार्य रोचक लगेगा और वो एक दूसरे को शांति भंग नहीं करेंगे। और फोर्थ है, यह कार्य गणित की परीक्षा के प्रति बच्चों के मन में भय पैदा कर देगा। देखो फोर्थ वाला ऑप्शन, बच्चों के मन में ऐसे बड़े क्वेश्चन देखकर डेफिनेटली डर जाती है। इवन हम लोग भी जब ऐसे क्वेश्चन देखते हैं तो लगता है कि बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग इस प्रकार के क्वेश्चन होते हैं, तो अपन लोग इस चीज़ को अवॉइड करते हैं। लेकिन बच्चों को अगर हमको ऐसी एक्टिविटी करवानी है तो बच्चों के अंदर कौन सी समझ का विकास होगा, तो बच्चों के लिए परिमाप, क्षेत्रफल आदि की विमाओं को समझना बहुत आसान होगा। ठीक है, सूत्रों का ज्ञान बच्चों को मिलेगा और बच्चों को जहाँ पर भी परेशानी आ रही है, डिफिकल्टीज आ रही है, टीचर उसको फाइंड आउट कर पाएगा। ठीक है, डायग्नोसिस उसका कर पाएगा और डायग्नोसिस होने के बाद टीचर आसानी से उसका उपचार कर सकता है, रिमीडियल कर सकता है। तो बी आंसर हम लोग बोल सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल राइट है। देखो एग्जाम में जब आपके इस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे ना तो इसे डरना नहीं है कि बहुत बड़ा क्वेश्चन होगा, क्योंकि ये क्वेश्चन हमारे लिए नहीं होते, ये जस्ट एक हिंट होती है कि जब आप बच्चों के सामने इस प्रकार से चीज़ें पेश करते हैं तो क्या परेशानी बच्चों को फेस करना पड़ सकती है वो आपसे पूछा जाएगा। इसको सॉल्व करने को बिल्कुल नहीं बोला जाएगा, क्योंकि मोस्टली ऐसा होता है कि एग्जाम में बड़ा क्वेश्चन दिखा है, हम लोग अवॉइड कर देते कि चलो एग्जाम में टाइम कम बचेगा, इस क्वेश्चन को अवॉइड कर दो, जब बल्कि यहाँ पर ऑप्शन टू पढ़ने से ही लग गया था कि आंसर बी ही होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर है। निम्नलिखित कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक में से एक समस्या है। समस्या क्या है वो देखना और पहले लिखा हुआ इंस्ट्रक्शन उसका। निम्नलिखित समस्या को हल करने के लिए कौन सी गणितीय संक्रिया का प्रयोग यहाँ पर किया जाना चाहिए। अब क्वेश्चन सुनना, एक दूध वाला दस दिन में चौदह सौ दस लीटर दूध बेचता है, केवल एक दिन में वह कितने लीटर दूध बेचेगा। उपरोक्त सवाल में जब हम लोग ब्लूम की टेक्सानोमी पढ़ते हैं और ब्लूम का जो कॉग्निटिव डोमेन है, संज्ञानात्मक क्षेत्र पढ़ा जाता है, तो वो किस दक्षता की ओर बता रहा है, संश्लेषण की ओर, ज्ञान की ओर, बोधन की ओर, विश्लेषण की ओर। आपको ध्यान होगा जब हमने ब्लूम की टेक्सानोमी का थ्योरी सेशन किया था तब सेम क्वेश्चन हमने किया था। फिर हमने देखा था बच्चा यहाँ पर चीज़ों को क्या कर रहा है, विश्लेषित कर रहा है, उनको एनालिसिस कर रहा है कि अच्छा चौदह सौ दस लीटर है दस दिन में, तो एक दिन में एक सौ इकतालीस लीटर होना चाहिए। तो बच्चा यहाँ पर चीज़ों को क्या कर रहा है, एनालिसिस कर रहा है, उसका विश्लेषण कर रहा है। तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी।
अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ओवरहेड प्रोजेक्टर एक प्रकार की सहायक सामग्री है जिसे वर्गीकृत किया जाता है। देखो मैथ्स में लगभग 21 टाइप के जो है हम लोग टीएलएम का प्रयोग करते हैं, यानी कि जो हमारी टीचिंग लर्निंग मटेरियल्स होते हैं 21 और मोर देन भी हो सकते हैं, लेकिन 21 तो आपको पढ़ना ही है कि किस किस प्रकार की सामग्री जो है आप वहाँ पर मैथ्स को टीच करते समय ध्यान रखेंगे और उसका प्रयोग आप लोग कर सकते हो। तो देखो सबसे पहला ऑप्शन आपके सामने है कि जो ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है वो दृश्य सामग्री के अंतर्गत आता है, श्रव्य के अंतर्गत आता है, या फिर ऑडियो वीडियो दोनों के अंतर्गत आएगा, या फिर एक यांत्रिक सामग्री के अंतर्गत इसको कंसीडर किया जाता है। तो देखो ओवरहेड प्रोजेक्टर क्या होता है, किसी भी कोई भी आप लोग कुछ भी चीज़ मान लो मैंने स्क्रीन पर यहाँ पर कुछ भी लिखा है, देखिए स्क्रीन छोटी है, आपको पीछे बड़ी जो वॉल दिख रही है, दीवार है, उस पर ये बहुत बड़ी स्क्रीन पर दिखाई देगा। तो ओवरहेड प्रोजेक्टर एक तरीके से छोटी चीज़ों को बड़ा एनलार्ज करने का कार्य करता है, तो ये दृश्य सामग्री के अंतर्गत आता है। ओवरहेड इसका नाम क्यों रखा गया है, क्योंकि मान लो मैं यहाँ पर स्क्रीन पर कुछ भी लिख रही हूँ तो मेरे सर के ऊपर एक, एक लाइट होगी, एक तरीके से आप उसको कैमरा टाइप बोल सकते हैं, एक पूरा सेटिंग रहता है जिसकी वजह से वो उसको कैप्चर करेगा, इस स्क्रीन को कैप्चर करेगा और पीछे जो बड़ी वॉल है, दीवार है, उसके ऊपर पूरा दिखाएगा बड़ी स्क्रीन पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाना चाहिए, ये एक प्रकार की दृश्य सामग्री के अंतर्गत कंसीडर किया जाता है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। गणित के विद्यार्थियों के पोर्टफोलियो में क्या हो सकता है। गणित के विद्यार्थी हैं तो उनके पास जो पोर्टफोलियो है उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हो सकती है। अधिन्यास कार्य के रिकॉर्ड, कार्यपत्रक, गणित प्रयोगशाला की गतिविधियों के रिकॉर्ड, किसी भी गणितीय मॉडल पर राइटअप, गणितीय पोस्टर और कार्ड्स हो सकते हैं, किसी भी आ, सामा किसी भी प्रकार की समस्या जिसका हल खोजा गया अथवा सामान्यीकरण किया गया, ये सारी चीज़ें बच्चे के पोर्टफोलियो में होनी चाहिए। सभी कक्षा परीक्षाओं, इकाई परीक्षणों के रिकॉर्ड जो रूपात्मक और योगात्मक आकलन के दौरान आयोजित किए गए थे। तीसरा है उनके छायाचित्रों, ड्राइंग और कला कार्य के रिकॉर्ड, और ऑप्शन डी है कक्षा कार्य और गृह कार्य की नोटबुक के रिकॉर्ड। अब देखो जब हम लोग पोर्टफोलियो की बात करते हैं तो पोर्टफोलियो में पूरा डेटा हम लोग कलेक्ट करते हैं। बच्चों ने जितनी भी एक्टिविटी की होगी ना उस पूरे ड्यूरेशन में या फिर उस पूरे एकेडमिक ईयर में, वो सारी चीज़ें हम लोग पोर्टफोलियो के अंदर ला कर रखते हैं, ठीक है। तो अधिन्यास कार्य के रिकॉर्ड, जो भी बच्चे के द्वारा एक्टिविटी की गई उसके सारे रिकॉर्ड, उसके सारे कार्यपत्रक, गणित प्रयोगशाला की गतिविधियों के रिकॉर्ड, आपने मैथ्स में क्या-क्या एक्सपेरिमेंट करवाए थे, आपने जो है पाइथागोरस थ्योरम को किसी एक्टिविटी के थ्रू करवाया था, कोई भी एक्टिविटी होगी, जियोमेट्री को आपने अलग से सामान आपने मंगवाए थे, ठीक है, टेनग्राम वगैरह मंगवा लिया, तो वो सारे रिकॉर्ड आप यहाँ पर रखोगे। गणितीय मॉडल के लिए जो राइटअप है वो सारे आप वहाँ पर रखोगे। गणितीय पोस्टर कार्ड, जितनी भी सारी सामग्री है वो सारी बच्चों के पोर्टफोलियो के अंदर रखी जाती है। पूरा डेटा कलेक्ट करके रखा जाता है कि आप किस तरीके से एक्टिविटी करवाते थे। तो आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर वन। ये सारे अधूरे हैं और इनका कंप्लीट रूप बी, सी और डी का कहाँ पर दिया हुआ है आपको ऑप्शन नंबर वन में, तो डेफिनेटली आपका ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर राइट रहेगा। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे।
मुक्त अंत वाले प्रश्न की पहचान करिए। मुक्त अंत मतलब कि ओपन एंडेड, ओपन एंडेड यानी कि out of the box, out of the box मतलब कि खुले विचारों वाला, जहाँ पर बच्चा जो अपने विचारों को पेश कर पा रहा है। पहला ही ऑप्शन है आपका परीक्षित विमाव पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर का एक घनाभ बनाता है। एक घन को बनाने के लिए ऐसे कितने घनाभ की आवश्यकता होगी? ठीक है, तो एक घन को बनाना है तो आप कितने घनाभ यहाँ पर लोगे, पाँच दो पाँच सेंटीमीटर की विमाव वाले। सेकेंड है अभाज्य गुणनफल पद्धति का प्रयोग करते हुए 512 का घनमूल निकालिए। तीसरा है दस का घन ज्ञात करिए और ऑप्शन डी है कोई ऐसी पांच संख्याएं लिखिए जिनका घन चौंसठ से अधिक होगा। मतलब बच्चे को सबसे ज़्यादा दिमाग कहाँ पर लगाना पड़ेगा। पहला तो आपको सिर्फ क्यूबॉइड वो जो है क्यूब वाली चीज़ें हैं वो निकालनी है फॉर्मूला लगाकर, और यहाँ पर भी आपको 512 का घनमूल निकालना है, वो अभाज्य गुणनखंड विधि जो आपको टीचर के द्वारा बताई गई है उसका बच्चे यहाँ पर प्रयोग करेंगे और 10 का घन नॉर्मली ज्ञात कर लेंगे। और ये जो डी है कि कोई पाँच संख्याएँ लिखिए जिनका घन चौंसठ से अधिक होगा, तो यहाँ पर बच्चा देखेगा कि चौंसठ किसका होता है, ठीक है, तो यहाँ पर निकालेगा कि चार का चौंसठ होता है, तो चार के ऊपर जो संख्या होगी वहाँ पर वो सोचेगा कि चौंसठ किसका होता है, उसके बाद कितनी संख्या मैं लूँ जिनका चौंसठ से अधिक होगा। तो यहाँ पर बच्चे को दिमाग लगाना पड़ रहा है, ये out of the box thinking में आएगा। ठीक है, अब सारी चिंतन हम जिसे बोलते हैं उसके अंदर पूरा आ जाएगा। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर डी। ओके, अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि क्षेत्रमिति इकाई का योगात्मक आकलन किसके द्वारा किया जाता है। क्षेत्रमिति इकाई आप बच्चों को पढ़ा रहे हो तो उसका योगात्मक आकलन आपको करना है। योगात्मक मतलब कि एक समेटिव असेसमेंट आपको करना है और आपके पास तीन, नॉर्मली हम लोग मानते हैं तीन टाइप के असेसमेंट होते हैं। एक हमारा समेटिव होता है, एक फॉर्मेटिव होता है और एक बीच बीच में जो कर लिया जाता है वो वाला असेसमेंट इसके अंदर रहता है। तो फॉर्मेटिव जो होता है हम लोग बीच बीच में, जैसे कि हम लोग यहाँ पर बात करें कि जो रचनात्मक आकलन जिसे कि फॉर्मेटिव असेसमेंट हम लोग बोलते हैं, सेशन के बीच में किया जाता है। दो रचनात्मक आकलन करने के बाद एक हमारा समेटिव होता है, फिर अगले सेशन में हम लोग दो रचनात्मक आकलन बच्चों के करते हैं और एक फाइनल समेटिव यानी कि योगात्मक आकलन हम बच्चों का कर लेते हैं। तो योगात्मक आकलन आपको पता है कि फाइनल होता है, उसमें कोई भी फीडबैक नहीं मिलता है। फीडबैक नहीं मिलता है मतलब कि एक प्रकार से एग्जाम हो जाती है बच्चों की, तो वो उसे हम लोग योगात्मक के अंदर मानते हैं। और अंतरिम जो कि बीच बीच में चेक करने के लिए कि स्कूल अपनी एक्टिविटी को अच्छे से परफॉर्म कर रहा है या नहीं कर रहा है, तो उसके लिए हम लोग अंतरिम आकलन कर लेते हैं, राइट। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि योगात्मक आकलन किसके द्वारा हो सकता है, गणित प्रयोगशाला, पेपर पेंसिल, आईसीटी के द्वारा या फिर परियोजना कार्य के द्वारा। गणित प्रयोगशाला विधि फॉर्मेटिव यानी कि रचनात्मक आकलन का हिस्सा है। आईसीटी आप जितनी भी अलग अलग टेक्निक का प्रयोग करके बच्चों को पढ़ा रहे हैं वो भी हमारा यहाँ पर रचनात्मक आकलन है। परियोजना कार्य कोई भी प्रोजेक्ट वगैरह पे बच्चों को वर्क करवा रहे हो तो डेफिनेटली वो फॉर्मेटिव के अंदर ही आएगा। लेकिन ऑप्शन नंबर बी आपको बता रहा है पेपर पेंसिल टेस्ट जो कि हमारे समेटिव असेसमेंट के अंदर कंसीडर किया जाता है। आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
आईसीटी में आपने देखा होगा इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी जितनी भी होती है, जहाँ पर बच्चों को साई लैब, मैट लैब और जियो जेब्रा इसके माध्यम से गणित का अध्ययन करवाया जाता है, तो वो डेफिनेटली आपका फॉर्मेटिव असेसमेंट में ही आएगा। एक मैथ्स लैब के अंदर ही ये सारी चीज़ें कंसीडर की जाएगी, तो पेपर पेंसिल टेस्ट ही आपके पास बचा है आंसर। अगले क्वेश्चन की बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे बोल रहा है कि जिन विद्यार्थियों को ज्यामिति शब्दावली और उनके अर्थ समझने में कठिनाई होती है, उनकी सहायता करने के लिए शिक्षक को क्या करना चाहिए। जिन बच्चों को जियोमेट्री वगैरह और इसके जो शब्दावली है वो समझ में नहीं आ रही, तो बच्चों की हेल्प कैसे की जा सकती है। अधिक से अधिक गतिविधियों का प्रयोग करना चाहिए, जैसे कि वर्ग पहेली यानी कि क्रॉसवर्ड पजल का प्रयोग कर सकते हो, जिक्सो का प्रयोग कर सकते हो, आदि को बनाना या आप उनको हल करवा सकते हो। दूसरा ऑप्शन आपके सामने ज्यामिति शब्दावली की परिभाषा पर विद्यार्थियों की एक परीक्षा ले लो कि आपको कितना लर्न हुआ है अभी तक इसके ऊपर। समूह चर्चा को आप लोग प्रोत्साहित कर सकते हैं या समस्त शब्दावली और परिभाषाओं को रटकर याद करने पर बल देना चाहिए। देखो डी तो हम लोग यहाँ पर बिल्कुल करेंगे नहीं क्योंकि यहाँ पर रटने की बात हो रही है, और बी हम लोग बिल्कुल भी नहीं करेंगे क्योंकि वो एग्ज़ाम की बात कर रहा है। तो एग्ज़ाम की बात तो तब की जाती है जब बच्चों को कुछ लर्न और बच्चों को पहले से ही परेशानी हो रही है, तो हम लोग एग्ज़ाम तो लेंगे नहीं। तो बी और डी यहाँ पर गलत है, वन और सी में से एक राइट हो सकता है। और जैसे कि बात की गई है कि बच्चों को ज्यामिति शब्दावली समझ नहीं आ रही है, तो जितना ज़्यादा बच्चे एक्टिविटी करेंगे उतना ज़्यादा ही लर्न करेंगे। तो हम लोग वर्ग पहेली, जिक्सो वगैरह करवा के बच्चों को जो ज्यामिति के शब्द हैं उस शब्दावली को लर्न करवा सकते हैं। तो आंसर यहाँ पर आपका बैठेगा ऑप्शन नंबर वन। ठीक है, ये भी आपका पूछा हुआ ही क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन आपकी स्क्रीन पर है। गणित पढ़ाने के एक उपागम रूप में समस्या समाधान के बारे में चर्चा करते हुए शिक्षक ने चार विचार बताए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा विचार इस उपागम के वास्तविक अर्थ को उचित सिद्ध नहीं करेगा? ठीक है, नकारात्मक निकालना पड़ेगा आंसर। सबसे पहला है, मेरे विचार में समस्या समाधान को सामान्य गणित की कक्षा से जोड़ना बेहतर होता है। दूसरे ऑप्शन की बात हम लोग यहाँ पर करेंगे, मेरे विचार से समस्या समाधान और गणितीय तर्कणा में कोई सहसंबंध नहीं है। तीसरा ऑप्शन है, मेरे विचार से समस्या समाधान के प्रश्न वास्तविक जीवन की स्थितियों से बनाए जाने चाहिए। और ऑप्शन डी है, मेरे विचार से गणित की पाठ्यपुस्तक के कई प्रश्न समस्या समाधान के लिए इस्तेमाल किए जा सकते हैं। क्या यहाँ पर बोला गया एक नकारात्मक निकालना था, तो पहला वाला बिल्कुल ठीक है कि गणित की कक्षा से जोड़ना उनको काफ़ी ज़्यादा बेहतर होता है। तीसरा ऑप्शन की वास्तविक जीवन की स्थितियों के बारे में हो तो काफ़ी ठीक है, ये ऑप्शन भी ठीक है। और डी बोल रहा है कि मेरे विचार से गणित के पाठ्यपुस्तक के कई प्रश्न समस्या समाधान के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं, डेफिनेटली हो सकते हैं। तो एक ही ऑप्शन है जो नकारात्मक बोल रहा था आपको कि मेरे विचार से समस्या समाधान और गणितीय तर्कणा में कोई भी सहसंबंध, कोई भी रिलेशन आप लोग नहीं बोल सकते हो, जो कि सरासर आपका गलत होगा। समस्या समाधान और गणितीय तर्कणा जो है आपस में इंटर रिलेटेड होती है, दोनों चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड रहती है। तो आपका आंसर यहाँ पर क्या बन जाना चाहिए, ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन की बात हम लोग यहाँ पर करेंगे।
क्वेश्चन टेन आपसे बोल रहा है, पाइथागोरस थ्योरम पर आधारित सवाल को हल करते समय एक शिक्षक जो है एक त्रिभुज बनाती है ए बी सी। ठीक है, टीचर ने क्या किया है, बोर्ड पर ये वाला बना दिया और टीचर पाइथागोरस थ्योरम जो है उसको सॉल्व करवाएगी, उसको कुछ पढ़ाने वाली है आज बच्चों को। राजन जो एक स्टूडेंट है, राजन यह तर्क करता है कि त्रिभुज एबीसी जो है सही तरीके से नहीं बनाया गया है, इसे बनाने का सही तरीका ये होता है। तो देखो यहाँ पर वो पाइथागोरस थ्योरम वाला फंडा लगाना पड़ेगा, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम क्या बोलती है, अगर हम लोग अपनी बात करें तो हमें क्या क्या पता है पाइथागोरस थ्योरम के बारे में कि कर्ण का वर्ग यानी कि हाइपोटेनियस जो होता है उसका स्क्वायर बराबर होता है लंब के स्क्वायर के, हाइट के स्क्वायर के प्लस बेस यानी कि आधार के स्क्वायर के, यानी कि कर्ण का वर्ग बराबर होता है लंब के वर्ग के प्लस आधार के वर्ग के। साथ में एक पॉइंट और आता है कि जो 90 डिग्री का एंगल जहाँ पर बनता है ना, उसके सामने वाली भुजा जो होती है हमेशा हाइपोटेनियस होती है, हमेशा कर्ण होती है, ये बात हमें पता है। लेकिन ये बात जो राजन है ना, ये जो छोटा बच्चा है राजन, इसको नहीं पता है। जब मैम ने इस तरीके का चित्र बनाया, क्योंकि अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस थ्योरम ये भी ठीक है, 90 डिग्री का एंगल अगर यहाँ पर दिखाया गया है तो इसके सामने वाला जो भुजा होगी वो कर्ण होगी। और बच्चे ने क्या समझ लिया है कि जो इस तरीके की लाइन होती है ना वो हमेशा क्या कहलाती है, कर्ण कहलाती है। तो यहाँ पर बच्चा किस प्रकार की गलती कर रहा है या फिर ये जो राजन है इसकी धारणा गलत क्यों है ये आपको बताना है। क्योंकि राजन ने क्या बोला कि ये वाला चित्र सही है और ये वाला जो डायग्राम यहाँ पर बनाया गया है गलत है, और अकॉर्डिंग टू मैम ये वाला सही होगा। और पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग हम लोग मानते हैं कि नाइन्टी डिग्री के सामने वाली भुजा जो होती है हमेशा कर्ण होती है। ठीक है, तो अब यहाँ पर आप देखो कि राजन का कॉन्सेप्ट गलत क्यों है। सबसे पहले उसे शिक्षक ने हमेशा इसी तरह त्रिभुज बनाना बताया होगा, इस वजह से राजन गलती कर सकता है। दूसरा है वह लेखन अक्षमता से ग्रस्त है, मतलब लाइक उसे डिस्ग्राफिया है, यहाँ पर ये बोला गया है, इतनी सी गलती करने पर बच्चे को डिस्ग्राफिया से पीड़ित बता दिया गया। तीसरा है उसमें विश्लेषणात्मक क्षमता नहीं है, मतलब बच्चा अभी एनालिसिस नहीं कर पा रहा है उस चीज़ को। और ऑप्शन डी है वह ज्यामिति संकल्पना में कमज़ोर है। तो देखो इस चीज़ को देखकर क्या पता चलता है, इसी तरीके के आपके बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं। इसी प्रकार से कुछ और क्वेश्चन भी बनते हैं, जैसे कि आपको दशमलव की जानकारी, बच्चों को दशमलव की जानकारी देना जो होती है उसमें बच्चे काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट कर देते हैं। जैसे कि अपन ने यहाँ पर लिखा ट्वेंटी वन बाई सेवन, ठीक है, और point two one by point seven कर लेंगे तो यहाँ पर दस की पावर वाला जो फार्मूला हम लोग लगाते हैं कि अब डिवाइड बाय टेन करोगे और डिवाइड बाय ऊपर भी टेन कर दोगे तो इस तरीके से वो बिल्कुल इक्वल हो जाता है। तो अपन डिवाइड बाय टेन और इंटू टेन ना करते हुए डायरेक्टली प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेते हैं दशमलव वाली। तो बच्चा भी इस प्रकार की प्रॉब्लम में भी कंफ्यूज हो जाता है। तो बच्चे की जो क्षमता है, बच्चा कहाँ पर कमज़ोर पड़ रहा है, क्योंकि उसमें एनालिसिस करने की क्षमता नहीं है, उसमें विश्लेषण करने की क्षमता अभी तक नहीं आ पाई है। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन के आंसर आपके ऑलमोस्ट यही बनेंगे कि बच्चा यहाँ पर चीज़ों को अच्छे से समझ नहीं पाया है, अच्छे से एनालिसिस नहीं कर पाया है। ठीक है, तो यहाँ पर आंसर आपका क्या बन जाएगा, आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी।
क्वेश्चन नंबर इलेवन आपकी स्क्रीन पर है, ये भी आपका सी टेट में पूछा हुआ क्वेश्चन है। कक्षा छः में शिक्षिका प्रत्येक बच्चे को एक सेंटीमीटर ग्रिड देती है, पेपर देती है और कैंची देती है। अब टीचर बच्चों से क्या चाहती है कि वे बताएं कि द्विआयामी आकृतियों को त्रिआयामी वस्तुओं के रूप में कैसे मोड़ा जा सकता है। विद्यार्थी निम्नलिखित में से कौन सी संकल्पना को यहाँ पर खोज रहे हैं। सबसे पहला ऑप्शन है पास नेट्स की संकल्पना को बच्चे यहाँ पर समझने की कोशिश कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू टीचर। दूसरा है दशमलव पद्धति को, तीसरा है घूर्णन को, या फिर फोर्थ हो सकता है आपके पास परावर्तन। आंसर यहाँ पर क्या होगा, बच्चों के पास क्या क्या है, सेंटीमीटर स्केल है, पेपर है और कैंची है। टीचर द्विआयामी से त्रिआयामी बच्चों को आकृति बनाना चाहती है, तो टीचर कहीं ना कहीं यहाँ पर बच्चों की जो घूर्णन पद्धति है उसके बारे में बच्चों को एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही होगी, क्योंकि दशमलव का ज्ञान तो हम लोग इस तरीके से यहाँ पर बच्चों को ये आ, इस तरीके से बार बनाकर देते हैं, टेन इंटू टेन का मैट्रिक्स बनाकर देते हैं। परावर्तन की बात यहाँ पर लग नहीं रहा है कि हो रही होगी। पास नेट्स हुक जो चिपकने वाले होते हैं वो एक अलग चीज़ हो जाती है, उसकी बात भी यहाँ पर नहीं हो रही है। एक ही ऑप्शन आपके पास बचा है कि टीचर कहीं ना कहीं आपसे घूर्णन के जो चीज़ें हैं उसको आपको समझाने की कोशिश यहाँ पर करवाना चाहती है इस एक्टिविटी के माध्यम से। तो आंसर यहाँ पर बन जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, क्लियर हुआ। अगले क्वेश्चन पर बढ़ेंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपकी स्क्रीन पर है। एक शिक्षक नीचे दिए गए संकल्पना मानचित्रण को पूरा करने के लिए अपने विद्यार्थियों से ये कहता है कि बच्चों आप ये जो दिखाया गया है चित्र इसको कंप्लीट करिए। सबसे पहले तो कोणों के आधार पर मुझे त्रिभुज के प्रकार बताइए। ये त्रिभुज यहाँ पर लिखा हुआ है तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा त्रिभुज की बात हो रही है। कोणों के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं बताइए। भुजाओं के आधार पर त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं ये बताइए। ठीक है, और त्रिभुज की क्या क्या विशेषताएं होती है, त्रिभुज के जितने भी कोण होते हैं उनका योगफल कितना होता है, और ये भुजाओं का योगफल इससे बड़ा होता है, मतलब सामने वाली भुजा से बड़ा होता है, या फिर इससे कुछ जो हम लोग कैरेक्टरिस्टिक्स निकालते हैं उसके बारे में बच्चों को जानकारी मिल रही है। तो एक अपन आइडिया ले लेते हैं कि कोणों के आधार पर न्यून कोण, समकोण, अधिक कोण त्रिभुज होते हैं। और भुजाओं की आप बात करोगे तो समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज होते हैं, समद्विबाहु त्रिभुज होते हैं। तो बच्चों ने इस तरीके से इन चीज़ों को कैटेगराइज किया है और टीचर ने ऐसा बोला है कि आप ये जो कॉन्सेप्ट मैपिंग है, संकल्पना मानचित्रण का मीनिंग होता है कॉन्सेप्ट मैपिंग करना, और इनकी विशेषताएं क्या होती है ये बताइए। सभी कोणों का योगफल कितना होगा, 180 डिग्री होगा। इस तरीके से जो भी बच्चे वहाँ पर आपको आंसर करेंगे, यानी कि टीचर को करेंगे। ठीक है, और दो भुजाओं का योगफल ब्लैंक दिया हुआ है, इससे बड़ा होता है, बच्चों को यहाँ पर फिल करना है। अब यहाँ पर आपसे क्वेश्चन क्या पूछा गया, हमें किस चीज़ का आंसर करना था। कक्षा में इस गतिविधि के माध्यम से शिक्षक संकल्पना मानचित्रण का प्रयोग कर रहे हैं, तो देखने से ही पता चल गया था कॉन्सेप्ट मैपिंग हो रही है। सबसे पहला ऑप्शन आपके सामने था रूपात्मक आकलन करने और यह अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए कि विद्यार्थियों ने कितना सीखा है यहाँ पर, इसके लिए ये चीज़ यहाँ पर की गई है। दूसरा है शिक्षार्थियों की स्थानिक योग्यता को संवर्धित करने के लिए ताकि वो एक इकाई को संपूर्णता के रूप में देख सके, मतलब जितने भी त्रिभुज के जितने भी कॉन्सेप्ट है उसको एक कंप्लीट फॉर्म में देख पाए, मतलब त्रिभुज की कंप्लीट जानकारी बच्चे को यहाँ पर मिल पाए। ठीक है, तीसरा ऑप्शन क्या है, प्रत्येक विद्यार्थी के ध्यान खींचने के लिए कि सभी बच्चे इस चीज़ को अट्रैक्ट हो, सभी बच्चे कंसंट्रेट होकर इस चीज़ को सीखे, इसलिए टीचर ने ये करवाया था, ये वाला। और अगला ऑप्शन है विभिन्न प्रकार की अधिगम सामग्री उपलब्ध करवाने के लिए। क्वेश्चन को थोड़ा सा और जूम कर देते हैं, ठीक है, अभी अच्छे से दिख रहा होगा। चार ऑप्शन आपके सामने थे, क्या टीचर ने किया होगा। देखो, हम लोग डायरेक्टली ये नहीं बोलते कि सभी प्रकार की अधिगम सामग्री बच्चे को उपलब्ध हो जाए, प्रत्येक विद्यार्थी का ध्यान खींचने के लिए भी एकदम से राइट नहीं है। रूपात्मक आकलन करने और या अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए कि विद्यार्थियों ने कितना सीखा, एक तो ये ऑप्शन आपके पास बचता है। और दूसरा ऑप्शन है शिक्षार्थियों की स्थानिक योग्यता को संवर्धित करना, मतलब बच्चे के पास जितना भी नॉलेज है उसको और ज़्यादा बढ़ाने के लिए और वो जो इकाई है उसको संपूर्णता के रूप में देख सके। संपूर्णता मतलब जितने भी त्रिभुज के बारे में जितनी भी जानकारी वो सारी चीज़ें उसको एक ही जगह पर मिल जाए, ठीक है। तो ये डेफिनेटली हमारा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर बिल्कुल राइट है, क्योंकि कॉन्सेप्ट मैपिंग का पर्पस ही ये होता है कि बच्चा सारी चीज़ों को एज अ कंप्लीटनेस के रूप में सारी चीज़ों को एक साथ देख पाए, एकीकरण करके उसका इंटीग्रेटेड वे में उसको देख पाए। तो बी आंसर हमारा यहाँ पर बिल्कुल राइट होगा।